नमस्कार दोस्तों, HAMARA BIHAR में आपका स्वागत है। आज है दोस्तों 15 OCTOBER 2020 और 15 OCTOBER 2020 से जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हैं जो बिहार से जुड़े हुए हैं उसका आज हम डिस्कस करेंगे। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए HAMARA BIHAR HB और चैनल को ज्वाइन कीजिए। वहाँ पे आपको सारे दिन का PDF हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैंने रिवीजन का दो प्रश्न रखा है जिसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में राज्य सरकार के किस विभाग के द्वारा कृषि वानिकी योजना की शुरुआत की गई है? तो कृषि वानिकी योजना की शुरुआत की गई है वन विभाग के द्वारा, ठीक है। डी ऑप्शन इसका सही हो गया। अब क्या है यह कृषि वानिकी योजना, तो इसके बारे में जानते हैं। तो बिहार सरकार के वन विभाग की ओर से शुरू की गई कृषि वानिकी योजना के तहत खेतों में, ठीक है, खेतों में पौधे रोपकर किसान अधिक आय अर्जित कर सकते हैं। किसानों की आय को बढ़ाने और वनीकरण के विस्तार के लिए कृषि वानिकी योजना की शुरुआत की गई है। इसके तहत वर्तमान इस वर्ष 21,09,940 पौधे लगाए गए हैं। इस योजना के तहत कोई भी किसान अपने खेतों में पौधारोपण कर सकता है। इसके लिए वन विभाग पौधे मुहैया कराएगा और प्रति पौधा दस रुपये कीमत पर सरकार पौधे देगी। यानी किसान अगर वन विभाग से पौधा खरीदता है तो किसान को दस रुपया प्रति पौधा पे करना होगा सरकार को, ठीक है। और अगर किसान उस पौधे को तीन साल तक सही तरीके से देख रेख करता है तो तीन साल बाद फिर सरकार देगी सत्तर रुपया प्रति पौधे के हिसाब से किसान को, ठीक है। तो किसान का इनकम हो गया यहाँ पे। और शुरू में वन विभाग द्वारा पौधे देने पर किसानों को पैसा देना होगा और सरकार की ओर से किसी तरह की आर्थिक सहायता नहीं दी जाएगी शुरू में, ठीक है। लेकिन तीन साल तक अगर पौधे का देख रेख कर लेता है किसान, उसके बाद किसान को सत्तर रुपया प्रति पौधा के हिसाब से राज्य सरकार के द्वारा दिया जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, पटना स्थित महावीर मंदिर के द्वारा पटना के बाद बिहार के किस जिला में आरोग्य सेवा सदन खोला गया है? ठीक है, आरोग्य सेवा सदन एक हॉस्पिटल होता है, ठीक है, जो कि पटना में है और पटना के बाद दूसरा हॉस्पिटल बिहार के बेगूसराय जिला में खोला गया है। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। पटना के बाद बेगूसराय दूसरा शहर होगा जहां महावीर मंदिर की ओर से अस्पताल खोला गया है और इस अस्पताल के स्थापना में दोस्तों तीन करोड़ रुपया खर्च किया गया है, ठीक है, और वो शहर है बेगूसराय। अब दोस्तों नाम आया बेगूसराय का, तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। तो दोस्तों ये आ गया बिहार का मैप और ये रहा बेगूसराय जिला, ठीक है। अब देखिए बेगूसराय जिला का सीमा और किस किस जिला से सट रहा है, तो समस्तीपुर है, खगड़िया है, मुंगेर है, लखीसराय है और पटना है, ठीक है।
और दोस्तों बेगूसराय जिला का जो स्थापना हुआ है उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ है। बेगूसराय जिला जो है दोस्तों ये मुंगेर प्रमंडल के अंतर्गत आता है। मुंगेर प्रमंडल के अंतर्गत छह जिला आता है, मुंगेर, जमुई, खगड़िया, लखीसराय, बेगूसराय और शेखपुरा, ठीक है। और दोस्तों बेगूसराय का जो प्रमुख फसल है गेहूं, मिर्च और मक्का है। कांवर झील एशिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की पानी के झीलों में से एक है और जो कि बेगूसराय में है। और कांवर झील पक्षी विहार भी है, यानी पक्षी अभ्यारण्य के रूप में भी इसे जाना जाता है। बेगूसराय हमारे राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर जी का जन्मभूमि भी है। और बेगूसराय बिहार का औद्योगिक नगर के रूप में भी जाना जाता है। यहाँ मुख्यतः मुख्य रूप से तीन उद्योग हैं, Indian Oil Corporation Limited, Barauni तेल शोधक कारखाना और बरौनी थर्मल पावर स्टेशन जो कि अब एनटीपीसी हो गया है। हिंदुस्तान यूरिया रसायन लिमिटेड HURL यहाँ पे निर्माणाधीन है, यहाँ इसका निर्माण का कार्य चल रहा है। बेगूसराय जिला के बरौनी में बिहार का सबसे बड़ा उर्वरक उपकरण भी है, जिसका स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में बिहार के किस निवासी ने चांद पर पाँच एकड़ जमीन रजिस्ट्री कराई है, यानी पाँच एकड़ जमीन खरीदा है चांद पे, उनका नाम है हकीम अंसारी, ठीक है, बी ऑप्शन इसका सही हो गया। और हकीम अंसारी जो है दोस्तों ये बिहार के मुजफ्फरपुर जिला के निवासी है, जिन्होंने चांद पे पाँच एकड़ जमीन लिया है। इसके अलावा एक और, ठीक है, एक और व्यक्ति हैं बिहार के जिन्होंने हाल ही में चांद पे जमीन लिया है, जिनका नाम है नीरज कुमार गिरी। और नीरज कुमार गिरी जो है ये गया जिला के निवासी है और इन्होंने चांद पे एक एकड़ जमीन खरीदा है, ठीक है। अब किस संस्था के द्वारा चांद पे जमीन लिया जाता है? तो लूनर सोसाइटी इंटरनेशनल के द्वारा चांद पर जमीन खरीदा जाता है और चांद पर जमीन खरीदने वाले व्यक्ति को लूनर रिपब्लिक का सिटीजनशिप दिया जाता है। अगला प्रश्न है, हाल ही में उत्तम प्रसाद पासवान का निधन हो गया है, वे किस बिहार के किस कला से संबंधित व्यक्ति थे, ठीक है। तो उत्तम प्रसाद पासवान जो है दोस्तों इनका निधन हो गया, ये मधुबनी पेंटिंग से संबंधित व्यक्ति थे, कलाकार थे, तो ए ऑप्शन इसका सही हो गया। मधुबनी पेंटिंग में गोदना शैली के प्रख्यात कलाकार और राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता उत्तम प्रसाद पासवान का निधन हो गया है। इन्हें बिहार सरकार की ओर से उन्नीस सौ छियासी सतासी में राज्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और वर्ष दो हज़ार बारह तेरह में इन्हें सीता देवी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। 2014 में गोदना कला में उत्कृष्ट कार्य के लिए इन्हें राष्ट्रीय पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। तो तीन तीन पुरस्कार मिला हुआ है इनको, ठीक है, तो वीवीआई हो सकते हैं ये। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में बिहार के किस न्यायालय के द्वारा यह निष्कर्ष दिया गया है कि भारत के मूल निवासी से शादी करने पर विदेशी महिला को भारत की नागरिकता प्राप्त नहीं होगी, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा डिसीजन आया है जो कि पटना उच्च न्यायालय के द्वारा है हाल ही में। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। क्या है केस, चलिए देख लेते हैं। सीतामढ़ी का एक केस है यह। तो हाल ही में पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति संजय करोल तथा न्यायमूर्ति एस कुमार की खंडपीठ ने यह फैसला सुनाया है। खंडपीठ ने किरण गुप्ता द्वारा दायर याचिका पर सुनवाई के बाद यह आदेश दिया।
और दोस्तों किरण गुप्ता नेपाल की रहने वाली हैं तथा वही की नागरिकता, नागरिक हैं, ठीक है, वह नेपाल की नागरिक हैं और उनका शादी जो होता है ये भारत के भारत के मूल निवासी यानी भारत निवासी से होता है। और दोस्तों उसके बाद होता है क्या, जब शादी होता है तो उसके बाद यहाँ पे वो अपने नाम से प्रॉपर्टी भी खरीद लेती है इंडिया में। उसके बाद प्रॉपर्टी खरीदती है और उसके बाद यहाँ पे वो मुखिया का चुनाव लड़ती है और चुनाव भी जीत जाती है। तो एक विदेशी नागरिक होते हुए वो बिहार में मुखिया बन जाती है, ठीक है। तो इसी पे इनके निर्वाचन को चुनौती दिया जाता है न्यायालय में, ठीक है। तो उसके साथ ये डिसीजन आया है। तो दोस्तों पटना उच्च न्यायालय के खंडपीठ ने यह फैसला सुनाया इस केस में कि भारत के मूल निवासी से शादी कर लेने से कोई महिला भारत की नागरिक नहीं हो सकती, भले ही उसके पास भारत का वोटर आईडी कार्ड हो, पैन कार्ड हो, आधार कार्ड हो, लेकिन इसके लिए अगर नागरिकता प्राप्त करना है उसको तो इसके लिए उसे नागरिक नागरिक बनने के लिए नागरिकता कानून के तहत आवेदन करना होगा, ठीक है, तभी जाके उसको नागरिकता मिलेगा। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है बिहार बजट से। तो बिहार बजट 2020-21 के अनुसार राज्य का कुल स्थापना एवं प्रतिबद्ध व्यय कितना अनुमानित किया गया है? तो बिहार बजट 2020-21 में राज्य का कुल स्थापना एवं प्रतिबद्ध व्यय अनुमानित किया गया है एक लाख पाँच हजार नौ सौ पंचानवे दशमलव एक चार करोड़। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। वित्तीय वर्ष 2019-20 का अगर बात किया जाए यानी पिछले बजट का, तो वित्तीय वर्ष 2019-20 में कुल स्थापना एवं प्रतिबद्ध व्यय जो था निन्यानवे हजार एक सौ दस दशमलव जीरो एक करोड़ था और वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में छः हज़ार आठ सौ पचासी दशमलव एक तीन करोड़ रुपए का वृद्धि हुआ है, ठीक है, राज्य के कुल स्थापना एवं प्रतिबद्ध व्यय में। अगला प्रश्न है दोस्तों आर्थिक सर्वेक्षण का, ठीक है। तो आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार वर्ष 2018-19 में वर्तमान मूल्य पर बिहार का निवल राज्य घरेलू उत्पाद, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं नेट स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, कितना रहा है, ठीक है। तो राज्य का निवल राज्य घरेलू उत्पाद अर्थात नेट स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट रहा है दोस्तों पाँच लाख तेरह हजार आठ सौ इक्यासी करोड़ रुपया। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। और दोस्तों ये जो था ये वर्तमान मूल्य पर था, एक स्थिर मूल्य पे भी होता है, ठीक है। तो वर्तमान मूल्य पे अगर क्वेश्चन आता है, वर्तमान मूल्य पे राज्य का निवल राज्य घरेलू उत्पाद अर्थात नेट स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट कितना है, तो आंसर हो जाएगा पाँच लाख तेरह हजार आठ सौ इक्यासी करोड़ रुपया। वही अगर स्थिर मूल्य पे प्रश्न आता है तो स्थिर मूल्य पे प्रश्न आएगा तो इसका हो जाएगा तीन लाख उनसठ हजार पचास करोड़ रुपया, ठीक है। तो दोस्तों ये था इसका करंट अफेयर्स। चलते हैं रिवीजन की तरफ। तो रिवीजन का पहला प्रश्न था, राज्य उद्यानिक उत्पाद विकास कार्यक्रम के तहत बिहार के किस जिले में आलू की खेती को बढ़ावा देने के लिए common facilitation common facilitator centre स्थापित किया जाएगा? तो ये नालंदा में किया जाएगा। डी ऑप्शन इसका सही हो गया।
दूसरा प्रश्न था, रामविलास पासवान को मिलिट्री ऑनर दिया गया है, यानी मिलिट्री ऑनर से उनको सम्मान दिया गया है। तो ये दूसरे व्यक्ति थे रामविलास पासवान बिहार के जिन्हें मिलिट्री ऑनर का सम्मान मिला है। तो सर्वप्रथम बिहार में किस व्यक्ति को मिलिट्री ऑनर का सम्मान दिया गया था? तो जयप्रकाश नारायण को। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। तो कल के प्रश्न का सही उत्तर हो गया डी और बी, ठीक है। और दोस्तों आज का रिवीजन का प्रश्न है, हाल ही में बिहार के विनोद सिंह का निधन हो गया है, वह कौन से मंत्री थे बिहार के? और दोस्तों आज का दूसरा प्रश्न है, हाल ही में केंद्र सरकार ने मिड डे मील योजना में कौन से नए खाद्य पदार्थ को शामिल करने का प्रस्ताव राज्य सरकार को भेजा है? तो इस दोनों प्रश्न का उत्तर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा है, हेल्पफुल लग रहा है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप ऑडियो सुनकर रिवीजन करना चाहते हैं तो खबरी एप्लीकेशन पे HAMARA BIHAR चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वहाँ पे प्रतिदिन इस वीडियो का ऑडियो मिल जाएगा जिसे सुनकर आप रिवीजन कर सकते हैं। और खबरी एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।